हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसे कि आपको सभी को पता है कि आज निफ्टी और सेंसेक्स किस जोरदार तरीके से गिरा है कि किसी को भरोसा नहीं था कि मॉर्निंग में जैसे ही ओपन हुआ था तो 100 प्लस और से ज़्यादा जंप किया था उसने पॉइंट्स के साथ। बट जैसे जैसे थोड़ा टाइम बीता तो मार्केट क्रैश होना शुरू हुआ और लगभग लगभग 500 और 1500 पॉइंट्स तक सेंसेक्स और लगभग लगभग 500 पॉइंट्स तक अगर ओवरऑल बात की जाए तो निफ्टी भी यहाँ पर गिरा है। तो आइए रीज़न जानते हैं कि क्या क्यों गिरा है और क्या करना होगा अब हमें आगे, क्या आगे भी गिरेगा, इस सभी चीज़ों पे हम बात करेंगे। ओके, तो आगे भी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे channel boss of Indian share बाज़ार को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, रिलेटिव्स के साथ, ताकि आपको इस तरीके की बेहतरीन वीडियो मिल सके। तो जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि सेंसेक्स आज की डेट में लगभग लगभग 839 पॉइंट्स आपको दिखा रहा है। बट अगर हम ओवरऑल बात की जाए, जैसे कि मैंने बताया था मॉर्निंग में स्टार्टिंग में ये अच्छा खासा दौड़ा था, बट दौड़ने के बाद जो ये गिरा है, ओके, लगभग 1500 पॉइंट 1400 पॉइंट जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, इतना पॉइंट्स अगर देखा जाए तो इतने पॉइंट्स की इसमें गिरावट हुई है। इसी तरीके से अगर निफ्टी की भी बात की जाए तो निफ्टी में भी लगभग इसी तरीके की गिरावट आपको देखी जा सकती है, लगभग 4% की, 435 पॉइंट्स की। तो दिखा 260 रहा है क्योंकि जो इसका प्रीवियस क्लोज था उससे कंपेयर किया जाता है, that's why. Okay, तो गिरावट क्यों हुई, गिरावट के पीछे की वजह क्या थी, क्या हुआ कि ये मार्केट स्टार्टिंग में इस तरीके से 647 पे जो लास्ट क्लोज हुआ था ये 800 पॉइंट्स तक लगभग 11,800 तक पहुंच गया था और सडनली ऐसी क्या बात हुई कि मार्केट गिरने लगा। तो आइए उस वजह के बारे में जान लेते हैं। तो एक वजह है इनमें से, देखिए why Sensex and crash over. तो देखिए ये रीज़न है इंडिया और चाइना का जो टेंशन शुरू हुआ है। तो analyst attribute the sell off to fresh tension between India and China on Ladakh border. तो बताना चाहता हूँ कि इंडिया और चाइना के बीच में दोबारा से लद्दाख बॉर्डर पे टेंशन शुरू हो गई है। ओके, तो जैसे कि यहाँ पर आप न्यूज़ अगर देखेंगे तो अभी ये 12 मिनट पहले की ही न्यूज़ है कि India China LAC clashes live update, China constructs missile site at Kailash Mansarovar से रिपोर्ट। जो हमारा मानसरोवर है, कैलाश मानसरोवर है, वहाँ पर चाइना एक मिसाइल साइट को कंस्ट्रक्ट कर रहा था। ओके, क्योंकि वो तैयार बैठा है, वो तैयारी कर रहा है इंडिया में शायद युद्ध करने की, वॉर करने से रिलेटेड। बट ऐसा होगा या नहीं होगा we don't know. Okay, ये फ्यूचर की बातें हैं। ओके, तो हमें इसके ऊपर नहीं पता, बट हमारी गवर्नमेंट चाहेगी और कि इस तरीके की बातें ना हो, क्योंकि अगर वॉर होता है तो हमारा जो शेयर मार्केट है, जो हमारी इकोनॉमी है, लगभग लगभग 10 से 20 साल पीछे चली जाएगी। ओके, क्योंकि वॉर में कितना पैसा खर्च होता है, क्या क्या जान माल के नुकसान होता है, एज वेल एज जो हमारे इन्वेस्टर्स होते हैं वो इन्वेस्ट करने से डरते हैं। ओके, फॉरेन इन्वेस्टर जो आते हैं, तो बहुत सारे इसके पीछे कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। तो ऑलवेज कोई भी कंट्री चाहेगी कि उनका किसी भी कंट्री के साथ वॉर ना हो, अदरवाइज वो कंट्री पीछे चली जाती है और हमारा कंट्री ऑलरेडी डेवलपिंग कंट्री है। तो this is the main news की जैसे ही ये न्यूज़ शुरू हुई तो मार्केट स्टार्टिंग में भागा, फिर उसके बाद गिरना शुरू हुआ, लोगों ने प्रॉफिट बुक किया। लोगों ने जो पिछले 3-4 महीने से अच्छा खासा 100 और 200% तक का प्रॉफिट कमा अर्न किया था, उन्होंने सीधा शेयर को बेचना शुरू किया। This is the main reason कि ये हो प्रॉफिट बुकिंग होने लगी। ओके, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ ये फिर दोबारा से रिकवर भी हो सकता है। तो एक तो रीज़न ये था, तो दूसरी बात ये है implementation of the new margin system for from September 1 also waited on the market. तो कल से सेबी ने कुछ मार्जिन से रिलेटेड कुछ रूल्स एप्लीकेबल किए हैं ब्रोकर्स के ऊपर। ओके, और उसके कोई पर्टिकुलर इम्प्लीमेंटेशन उसका कल से ही चालू हो जाएगा, बट ब्रोकर्स कह रहे थे कि अभी ये इस महीने के लिए टाल दिया जाए। ओके, बट सेबी ने उसे पूरा नोट दे दिया है कि नहीं, हम टालेंगे नहीं, हम इसे कल से ही एप्लीकेबल करेंगे, कल से ही ये इम्प्लीमेंटेशन मार्केट में होगा। ओके, और जो सर्टेन रूल्स के साथ उन्हें चलना पड़ेगा जो उन्होंने मार्जिन से रिलेटेड उन्होंने सेबी ने रूल्स सेट किए। तो this is the reason कि मार्केट को ये भी चीज़ें नहीं भाई। ओके, और कल की डेट में ये कल की डेट में एप्लीकेबल होना है। ओके, बट मार्केट इसकी वजह से गिर गया और मार्केट को बस थोड़ी सी अनिश्चितता की खबर आनी चाहिए। ओके, वो गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं कि यहाँ पर निफ्टी 50 का जो PE ratio चल रहा है ये 32.92 चल रहा है, ये 28 अगस्त की बात है। ओके, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 30 तक PE 30 या 30 से ऊपर जाने का मतलब है कि खतरे की घंटी है। ओके, इसका मतलब है कि आप बेच के माल को निकलो, क्योंकि थोड़ी सी भी अगर खबर मिली कुछ किसी भी तरीके की, थोड़ी सी भी खबर, बेशक से कुछ हुआ नहीं, और थोड़ी सी भी अगर खबर मिली तो डेफिनेटली मार्केट क्रैश होना ही होना है। ओके, बट देखा जा रहा है कि ये 3-4 दिन में कुछ सॉल्व हो जाएगा ये सारी प्रॉब्लम्स, ये इंडिया चाइना वॉर्स ये जो टेंशन हुई है इससे रिलेटेड शायद मीटिंग्स हो रही है बड़ी बड़ी, और जिसकी वजह से ये टेंशन को ख़त्म कर दिया जाएगा। 2-3 दिन का टाइम शायद होगा, और 2-3 दिन मार्केट गिर भी सकती है। ओके, और 2-3 दिन मार्केट गिरती है। ओके, तो ये एक अपॉर्चुनिटी आती है, अपॉर्चुनिटी आती है उन लोगों के लिए जिन्होंने हाई लेवल पर माल खरीद रखा है। ओके, उनके पास बाय ऑन डिप्स करने की मौका आ गया है कि हाँ वो बाय ऑन डिप्स करके और अच्छी अच्छी कंपनीज में इन्वेस्ट करके वो माल को उठा सकते हैं, अपने शेयर्स को उठा सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट वो फ्यूचर में कर सकते हैं। हम लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो हम ऑलवेज बातें करते हैं लॉन्ग टर्म की as well as fundamental share की, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स की। ओके, तो अगर ऐसा होता है, अगर ये टेंशन आगे भी चलती है, अगर जिन्होंने अच्छे शेयर्स में अपनी पकड़ बना रखी है, तो मैं चाहूँगा कि आप अच्छे शेयर में रहिए। गिरेंगे जब वॉर की स्थिति होगी, ओके, तो सभी शेयर गिरेंगे, ओके, कोई भी शेयर उससे अछूता नहीं रहेगा, बट फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग जो शेयर होंगे वो बहुत जल्दी रिकवर हो जाएंगे। तो हमेशा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर की तरफ निगाहें रखना, ऐसे ही शेयर में इन्वेस्ट करना जो आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो, ओके, जिनका मार्केट वैल्यू कम ज़्यादा हो, एज वेल एज वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो कि वो अपने आप को उस स्थिति से उभार पाए। तो ऐसे शेयर कौन से हैं? तो ऐसे शेयर है रिलायंस, रिलायंस इंडस्ट्री इस तरीके का शेयर है। आप भी देख रहे हैं 46 पॉइंट्स की गिरावट हुई है, ओके, एज वेल एज इनकी फ्यूचर डिटेल्स के साथ भी, इनकी फ्यूचर ग्रुप के साथ भी इनकी डील्स हो चुकी है। तो इसमें जो फ्यूचर ग्रुप में इसी वजह से 20% तक का अपर सर्किट भी लगा है। ओके, तो आप रिलायंस में बने रहिए, एज वेल एज आज TCS में बने रहिए। ओके, TCS company अच्छी है, इन्फोसिस कंपनी अच्छी है, ओके, HDFC bank अच्छा है, ICICI bank अच्छा है, ओके, कोटक महिंद्रा बैंक अच्छा है, एक्सिस बैंक भी अच्छा है। इसके अलावा FMCG sector की बात की जाए तो हिंदुस्तान यूनिलीवर अच्छा है, as well as Nestle India अच्छा है। ओके, ऐसी बहुत सारी तमाम कंपनियां हैं। आप मेरी पिछली वीडियो उठा के देखना, मैंने सारी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनियों के बारे में ही आपको बता रखा है। उनमें से किसी में भी जाके आंख बंद करके आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और फ्यूचर में हम लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं तो अगर मार्केट अच्छी अगर क्रैश भी हो जाती है, ओके, तो रिकवरी आपने देखी है पिछले मार्च में जब मार्केट क्रैश हुई थी तो विद इन 3 to 4 months में, ओके, ये मार्केट अपने स्तर पे आ गई, बल्कि उससे भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो अच्छे शेयर में बने रहिए, वो आपको रिकवरी भी जल्दी देंगे। बट अगर स्मॉल कैप मिड कैप जैसी कंपनी में आप बनेंगे, ओके, तो कुछ शेयर उनमें होते हैं कि हाँ वो अच्छी कंपनी होती है और बढ़ जाएगी, बट कुछ कंपनी ऐसी भी होती है जो फंडामेंटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती, तो जिस वजह से अगर उसमें आपका इन्वेस्टमेंट होगा, ओके, और मार्केट गिरी तो it will take so much time, जिसकी वजह से आपका टाइम बहुत ज़्यादा खर्च हो जाएगा, शायद वो रिकवर हो भी पाए या ना हो पाए। तो इसलिए फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी में रहना बहुत ज़रूरी है। आप मेरी सारी पिछली वीडियोस को देख लीजिएगा, ओके, उसमें मैंने बहुत सारी कंपनीज़ के बारे में उसकी फंडामेंटल एनालिसिस कर रखी है। ओके, सारी की सारी मैंने आपको ब्लू चिप और मोस्टली बड़ी अच्छी अच्छी कंपनी, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी के बारे में बता रखा है। तो उनमें इन्वेस्ट करेंगे तो अगर मार्केट कल की डेट में गिर भी जाती है तो आपको रिकवरी करने में ज़्यादा भी देर नहीं लगेगी और आपका पैसा डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करेगा।
तो न्यूज़ यही थी कि मार्केट गिर गया, टेंशन इंडिया चाइना जो टेंशन थी इस वजह से भी गिर गया। कल जो सेबी ने मार्जिन सिस्टम जो रूल्स एप्लीकेबल किया वो कल से शुरू हो जाएंगे, इस वजह से भी गिर गया। पी रेशो ऑलरेडी लगभग 33 के आसपास चल रहा है, तो इस वजह से भी मार्केट गिर गया। तो काफ़ी ये 2-3 रीज़न थे, तो इन पे आप ध्यान रखिए। ओके, और अगर आपको मौका मिलता है बाय ऑन डिप्स करने का, अच्छे शेयर खरीदने का, तो आप उन शेयरों को खरीद सकते हैं, अच्छे अच्छे शेयरों को। ओके, अच्छे अच्छे शेयर आपको कम भाव में मिल जाएंगे जो कि अभी तक हाई लेवल पर 52 वीक हाई पर चल रहे थे। ओके, और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगा हो, ओके, तो आप इस वीडियो को शेयर करिए। ओके, इसे लाइक करिए, कमेंट करिए, और आपको कुछ जानकारी चाहिए तो उसके नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं उस पर ऊपर वीडियो बना दूंगा। ओके, एज वेल एज आप हमारे channel boss of India share बाज़ार को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके, और इस चैनल को और सब्सक्राइब करिए, आपका प्यार मुझे मिल रहा है बट मुझे और भी आपका प्यार चाहिए। ओके, ताकि ये मैं अपने इस चैनल को और ग्रो कर सकूं और इस तरीके की बेहतरीन वीडियो आपके साथ ला सकूं। Thank you so much, God bless.